Hello everyone, welcome back to Effortless Java. आज हम लोग study करेंगे for loop pattern. यह आप site में अपने देख सकते हैं कि 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 and 1, 2, 3, 4, 5. यह हम for loop pattern आज सीखेंगे कैसे हम इसको बनाएंगे. पर आज हम उससे पहले मैंने यह एक code पहले से और रखा हुआ है. और इस code को मैं compile कर चुके हैं और रण कर रहा है. तो अब हम लोग simply start करेंगे. अपने simple class बनाई. मैंने class को नम pattern था तो 3 times P रख दिया. और void main. void main के अंदर हमने fall loop एक भार outer loop लगाई है. int i 5, 1 से लेके 5 तक क्योंकि हमने देखा था. अभी अपने loop में कि हमें 1 से लेके 5 तक ही चाहिए. क्योंकि हमारे 1, 2, 3, 4, 5. 5 columns, 5 rows हैं इसलिए. i rows के लिए होता है तो इसलिए हमने 5 ले ली. i को 5 तक चलाया. next हमने j लिया 1 से लेके i तक. हमने इसको vary करा क्योंकि आप देख सकते हैं number of columns हर row में सेम नहीं है. पहले आप इदर देखेंगे कि इदर खाली एक 1 column है. 2nd row में 2 column है, 3rd row में 3 column है. तो column vary कर रहे हैं. तो इसलिए हमने i तक कर लिया है. और उसके बाद हमने sop ln और हमने कुछ नहीं करा, j को print करवा दिया. तो अब मैं आपको score run करके दिखाती हूं कैसे होईगा. जब loop run करेगा पहले i की value क्या है? इदर 1. और j की value? j की value इदर क्या है? 1. तो अब i की value 1 और j की value 1. तो यह check करेगा condition. क्या j is less than equal to i? पर j तो less than equal क्या 1? 1 के equal है छोटा है? तो condition क्या होगी? true होगी. तो इदर क्या आएगा? sop print j. j की value समय क्या है? 1. तो इदर आपका 1 print होजाएगा. ओके, अब उसके बाद i की value ऊपर जाएगा. एक sop ln, तो cursor आप next में आजाएगा. यहाँ पर second row होगी. तो अब क्या होएगा? i की value 2 होजाएगी. i की value 2 होएगी, j की value 1 ही check करेगा. क्या 1 अब ही 2 से छोटा है. condition true. तो इदर क्या होगा? sop j. j की value क्या है? 1. तो 1 print होगा. फिर उसके बाद plus plus. तो j की value क्या होजाएगी 2? यह check करेगा. क्या 2 is less than equal to 2? condition आपकी क्या है? तो 1 की आपका चलेगा. और उसके बाद, जैसे j की value क्या होगी 3? 3 होते ही condition false. क्यों? क्योंकि j is less than equal to i. क्या 3 2 से छोटा है? condition false. तो जैसे condition false होगी, यह आजाएगा. एस नेक्स लाइन में आजाएगा. अब आई की value क्या होगी 3? जैसे i की value 3 होगी, j का loop चलेगा. simply कुष में आपका चलेगा. 1 से 3 तक. ओके, तो अब हमें क्या करना है? simply, अब दुवारा से हमाई j की value स्टार्ट होगी. j की value जब 1 होगी, तो यह चेक करेगा. क्या 1 is less than equal to 3, condition true, तो अंदर आएगा. प्रिंट करेगा j, j की इससे में value क्या 1, तो 1 प्रिंट करेगा. अब दुवारा j की value 2 होगी, चेक करेगा. क्या 2 is less than equal to 3, condition इससे में भी true है, तो j प्रिंट करेगा. तो j की value स्टार्ट होगी, अब जैसे j की value 4 होगी, चेक करेगा. क्योंकि 4 is greater than 3, और condition आपकी false होगी. तो अब जैसे होगा, SOPLN करसर दूसरी लाइन में आजाएगा, और i की value क्या होगी 4, जैसे i की value होगी 4, तो अब दुवारा चलेगा, j is equal to 1, 1 पे चेक करेगा, 1 is less than equal to 4, condition true, 1 प्रिंट होगा. अब j की value two होगी तो चेक करेगा, 2 is less than equal to 4, condition true, अब j प्रिंट होगा, j की value क्या होगी, जैसे i Jetzt je ak je value three होगी, check करेगा, j is less than equal to 4, condition true, तो क्या होगी 3 प्रिंट होगा, ऐसी 4 के लिए होगा, J की वाल्यू 4, चेक करेगा, क्या 4 is less than equal to 4, condition true, 4 प्रिंट हो जाएगा, अब जैसी 5 होगी ही, चेक करेगा, क्या 5 is less than equal to 4, condition false, तो यह क्यों हो जाएगा, J का लूप भार एंड होगा, और भार आएगा, तो इसे मिलेगा SOPL है, नेक्स लूप में कंसल आजाएगा, अब आई की वाल्यू क्यों होगी 5, अब J का लूप चलेगा, बन से दुवारा, यह चेक करेगा, क्या 1 is less than equal to 5, condition true, बन प्रिंट होगा, J की वाल्यू 2 होगी, चेक करेगा, क्या 2 is less than equal to 5, condition true, जे प्रिंट करेगा, J की वाल्यू क्या है, 2, अब उसके दुवारा 3 होगी वाल्यू, तो फिर दुवारा चेक करेगा, क्या 3 is less than equal to 5, condition true, तो 3 प्रिंट होगा, 4 होगी, तो यह चेक करेगा, 4 is less than equal to 5, 4 होगी, तो condition true भी तो 4 होगा, अब जैसे J की वाल्यू 5 होगी, 5 में चेक करेगा, क्या J is less than equal to 5, या 5 less than equal to 5, condition true, 5 प्रिंट होगा, अब जैसे J की वाल्यू 6 होगी, चेक करेगा, क्या 6 is less than equal to 5, condition false, उपर जाएगा, नेक्स्ट लूप में करसर आएगा, उसके बादे चेक करेगा, क्या I की वाल्यू के ओजाएगी, 6 से चेक करेगा, क्या 6 is less than equal to 5, condition false, यह भी condition false होगी, लूप एंड होगा, और यह आपका desired pattern, जो आपको होगा, तो यह simple एक प्रोग्राम था, कैसे fall loop का pattern, बहुत basic fall loop का pattern, कैसे print किया जाता है, हम next videos में थोड़ा नया pattern print करना चाहेंगे, stars वाला hashing करके जो prints होते हैं, आपके काफे अलग अलग patterns हम लोग print करेंगे, till then, I hope you like this video, and don't forget to subscribe to my channel, effortless java, effortless java को subscribe करें, और bell icon दवाना ना भूले, ताके आपको साही notifications मिलती रहें, thank you for watching the video, keep sharing the video.